लो जी भाई, आज था संडे और फैमिली की आ गई है डिमांड कि भाई कुछ अच्छा हो जाए। तो संडे के दिन में भाई घर में लेडीज़ों का तो काम बढ़ ही जाता है। तो मैंने क्या किया, मैंने घर घर पे जो भी सामान था उसी से मैंने आज का सुबह का नाश्ता कर दिया है तैयार, जो कि मेरी जो कि मेरी फैमिली को तो बहुत पसंद आया, मेरे बच्चों को, पति को, सबको पसंद आया, ठीक है ना। तो आप भी बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नाश्ता तैयार करने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी तुअर दाल, यानी कि अरहर की दाल लेकर के इसको मैंने पानी से धो दिया है। धोने के बाद डाल दिया है तीन कटोरी पानी और डाल दिया है हल्दी पाउडर और नमक। नमक स्वाद अनुसार और हल्दी पाउडर एक चम्मच डाल करके कुकर का ढक्कन बंद करके चढ़ा दिया है गैस पर पकने के लिए। तो इसमें हम आने देंगे दो से तीन सीटियाँ और तब तक हम लेंगे जार, मिक्सी का जार, और लेकर के इसमें हम डाल देंगे सूजी। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी सूजी डाल दी है, यानी कि रवा। डालने के बाद इसमें डाल दिया है मैंने दो चम्मच बेसन, ठीक है, दो चम्मच ही बेसन डालना है बाइंडिंग के लिए। और इसमें डाल दिया है स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक, यानी कि आधा चम्मच नमक डाल करके इसको मैं पीस लूँगी तारी, ताकि एक बारीक पाउडर हमें मिल सके। क्योंकि मेरी सूजी थी मोटी तो मैंने इसे अभी भी पीस लिया है। अब इसको हम डालेंगे एक कटोरे में। डालने के बाद में अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद में इसका हम बना लेंगे घोल, यानी घोल का मतलब इसको हम मिक्स कर देंगे, ठीक है। ज़रूरत के अनुसार पानी डालिएगा, क्योंकि जो ये सूजी होती है ये पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है। तो चलिए यहाँ पे मैंने करीबन दो गिलास पानी डाल दिया है, उसको घोल दिया है। आप देख सकते हैं कितना पतला घोल है, लेकिन घबराना नहीं, अभी ये गाढ़ा हो जाएगा। चलिए इसको रखते हैं हम साइड कर, साइड में करीबन एक घंटे के लिए। और अब यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दो से तीन सीटी लगा दी है और हमारी तुअर दाल बन करके हो गई है तैयार। तो ये जो दाल में आप छिलका देख रहे हैं दोस्तों, घबराना नहीं, ये मेरे खेत की दाल है, क्योंकि तभी तो इसमें छिलके दिख रहे हैं। आप मार्केट की भी अरहर की दाल ले सकते हैं। इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये मुझे गाढ़ी सी लग रही थी तो मैंने पानी डाल दिया है, तो ये थोड़ी सी पतली हो गई है। अब यहाँ पे हम इसका छौंका लगाने के लिए क्या करेंगे, कढ़ाई में डालेंगे तेल। तो मैंने एक चमचा तेल डाल दिया है और इसमें सब्जियों का इस्तेमाल करने के लिए मैंने गाजर लिया है, एक बैगन लिया है और कद्दू लिया है, यानी कि सीताफल। थोड़ा थोड़ा आप डाल सकते हैं और इसके साथ साथ आप और भी सब्जियां डाल सकते हैं। अब यहाँ पे कढ़ाई में तेल गर्म हो गया है, इसमें डाल दिया है जीरा, राई। तो वन टीस्पून जीरा और वन टीस्पून राई और डाल दिया है थोड़ा सा मैंने सूखा हुआ कड़ी पत्ता। अगर आपके पास में ताज़ा हो तो ताज़ा ले लें। और यहाँ पे तीन से चार डाल दिए हैं लाल मिर्चें, डाल करके तड़का लगने दिया है, यानी कि तड़कने दिया है। अब इसके बाद मैंने डाल दिया है चॉप किया हुआ प्याज, जो कि मैंने लंबे साइज में काटा था। प्याज को हम भूनेंगे। और दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो please Namrata Bhadauria blog channel को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर जरूर कर देना। अगर आप ये वीडियो फेसबुक यानी कि फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ पर फॉलो जरूर कर लेना। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज हमारा अच्छे से भुन चुका है, तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, सब्जियाँ डाल दी हैं। तो आप सब्जियाँ इसके साथ साथ और भी ज़्यादा सब्जियों को ले सकते हैं, जो भी आप सब्जियाँ डाल यानी कि डालने की इच्छा हो। तो यहाँ पर इतनी ही सब्जियाँ थी तो मैंने इसे ही डाल दिया है। अब इसमें डाल दिया है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक। डालने के बाद में नमक आप हिसाब से डालिएगा क्योंकि कुकर में जो दाल बनाई थी उसमें अभी हमने नमक डाला है। सारी सब्जियों को चला करके आप इसको क्या करें, ढक दें। इसमें मैंने वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर भी डाला है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, ये मैंने रख दिया है कढ़ाई दूसरी, क्योंकि सब्जियों को हम पकने देंगे, ढक ढक करके धीमी आंच कर देंगे और सब्जियाँ पक जाएंगी हमारी। यहाँ पर मैंने डाल दिया है जीरा और हींग। डालने के बाद में जीरा तड़कने के बाद में मैंने प्याज भी डाल दिया है और इसको अच्छे से हम लाल होने तक भून लेंगे। इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पे डोसे की स्टफिंग तैयार कर रहे हैं। प्याज भी हमारा अच्छे से भुन गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने तड़का लगाया था कढ़ाई में, जो तुअर दाल में तड़का लगाना है उसमें मैंने टमाटर डालना भूल गई थी, तो मैंने फिर से टमाटर उसमें डाल करके ढक दिया है धीमी आंच पर। यहाँ पर प्याज हमारा अच्छे से भुन चुका है और यहाँ पे हम आलू डाल देंगे तोड़ करके, यानी कि थोड़े मोटे साइज में तोड़ना, तोड़ करके इसको अच्छे से आप चला दीजिए क्योंकि दोस्तों ये डोसे का स्टफिंग तैयार हो रहा है। मैंने क्या किया है, दो मिनट आलू को तलने के बाद में इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर एक एक चम्मच और आधा चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर। डालने के बाद में यहाँ पे मैंने डाल दिया है थोड़ा सा, क्या डाला है, थोड़ा सा डाला है सांभर मसाला और डाल दिया है खटाई थोड़ी सी, यानी कि अमचूर पाउडर और डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक। One teaspoon, one teaspoon, one teaspoon, तीनों चीज़ें डालने के बाद में सारी चीज़ों को चला दीजिए और अच्छे से आप इसको भूनिएगा, आलू को अच्छे से भूनिएगा। जब स्टफिंग हमारा अच्छे से भुन जाएगा, गोल्डन कलर आ जाएगा, तो इसका जो टेस्ट है वो दो गुना नहीं बल्कि चार गुना हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको हम चलाएंगे और इसमें ये देखिए स्टफिंग हमारी बन करके तैयार हो गई है डोसे की। और यहाँ पर डाल दिया है हरा धनिया कटा हुआ। डालने के बाद में इसको हम थोड़ा सा और मिक्स करते जाएंगे, यानी कि आप देख रहे हैं मैंने आलू को तोड़ते हुए इसको अच्छे से कलहारा है और हमारी जो डोसे का स्टफिंग है बन करके तैयार हो गया है। चलिए हम देखते हैं अपनी सब्जियों को। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन हटा दिया है और सब्जियाँ भी हमारी लगभग लगभग पक चुकी हैं, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो तुअर दाल के साथ भी इन सब्जियों को डाल सकते हैं, लेकिन होता क्या है कि मैं तो इसी तरीके से बनाती हूँ तो मुझे इसका अलग ही टेस्ट आता है। अब यहाँ पे मैंने करीबन तीन से चार चम्मच भर करके डाल दिया है सांभर मसाला। और दोस्तों ये मैंने बनाया है सांभर, ठीक है ना। तो यहाँ पे मुझे तो सांभर ऐसे ही बनाया हुआ इसमें मतलब अच्छा लगता है। कच्ची सब्जियों को मैं पका लेती हूँ इस तरीके से और फिर मैं इसका तड़का लगाती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है इमली का पल्प, यानी कि गुन्नी, ठीक है। गुन्नी को यानी कि इमली को मैंने क्या किया था, इसको भिगो कर रख दिया था और इसका पल्प छान करके इसमें डाल दिया है। अब थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे गुड़। तो इसमें मैंने थोड़ा सा गुड़ डाल दिया है इसका टेस्ट बैलेंस करने के लिए। और जो इमली का पल्प था, अगर नहीं है तो आप खटाई भी डाल सकते हैं, लेकिन इमली के पल्प का जो टेस्ट होता है वो अलग ही आता है। तो यहाँ पे जो दाल थी मैंने इसमें डाल दिया है। डालने के बाद में आप देख सकते हैं थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी मुझे, तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसको हम उबलने देंगे, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे अपने डोसे के Batter को। अब एक बात मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि मैं यहाँ पे मेरे घर में दही नहीं था, तो मैंने यहाँ पे दही नहीं डाला है। डोसा तभी अच्छा बनता है जब आप इसमें दही डालेंगे, ठीक है। लेकिन मेरे घर पे था नहीं दही, तो मैंने दही नहीं डाला है। आप इसमें एक कटोरी दही भी ऐड कर लेना। अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये अच्छे से फूल गया है, तो इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा मीठा सोडा, यानी कि आधा टीस्पून। डालने के बाद में थोड़ा सा पानी डाल दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा सांभर था वो बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस, और मतलब बहुत ज़्यादा आपको गाढ़ा नहीं बनाना है, पतला ही बनाना है। तो यहाँ पे इसको क्या किया है मैंने, ये डोसे के Batter को मैंने पीस लिया है, दोबारा से पेस्ट बना लिया है। और मैं आपसे फिर से बोलूँगी, इसमें आप दही ज़रूर डाल लेना, तभी आपके अच्छे से डोसे बनेंगे। मेरे पास दही नहीं था तो मैंने ऐसे ही बना दिया, बस सबका मन रह गया है और सबको पसंद भी आया था। चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये डोसे का Batter है ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा तैयार हो चुका है और अच्छे से ये डोसे भी आपके तैयार हो जाएंगे। आप इसका घोल देख लीजिए, काफ़ी, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। अब यहाँ पे हम तवे को करेंगे तैयार। तो सबसे पहले तवा को हम गरम कर लेंगे। गरम करने के बाद में इसमें तेल लगा देंगे। तेल लगाने के बाद में हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि तवे का बैलेंस अच्छा आ जाए, यानी कि जो इसका गर्म होता है ना, गर-, गर्माहट इसकी बैलेंस में आ जाए, ताकि हमारा डोसा जले नहीं, ठीक है। अगर आप इसमें दही डालेंगे डोसे के Batter में तो ये काफ़ी जालीदार तैयार होगा आपका डोसा। तो चलिए यहाँ पे मैंने पहला डोसा डाल दिया है और ये लीजिए, ये क्या हो गया कि मैंने इस तरीके से डोसे बनाए तो मेरे घर में तो सबको पसंद आए और दही था नहीं, तो आप दही ज़रूर डालिएगा, मैं बार-बार इसलिए बोल रही हूँ। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना। तो यहाँ पे मैंने डोसे को डाल दिया है। डालने के बाद में मैंने गैस का फ्लेम धीमा कर दिया था और ऊपर से लगा दिया है तेल। और पूरे तवे में अगर डोसे में आंच नहीं लग रहा है, तवे में नहीं लग रहा है, तो आप क्या करें, तवे को घुमा घुमा कर थोड़ा सा आंच लगा दीजिए और लीजिए ये हमारा डोसा बन करके हो गया है तैयार कुरकुरा सा। आप चाहें अगर आपको और कुरकुरा चाहिए तो आप थोड़ा सा और इसको सेक लीजिए, तो ये कुरकुरा डोसा आपका बन करके हो जाएगा तैयार। तो यहाँ पे ये हमारा सुबह का नाश्ता है, बन करके तैयार हो गया है। आप इसी तरीके से डोसे को जब भी आप बनाएं तो इसी तरीके से इसमें पानी का छींटा मारिए, पोंछिए और धीमी आंच पर डोसे को इस तरीके से फैला दीजिए। तो मैंने तो यहाँ पे एक चमचा डाला है Batter और डालने के बाद यानी घोल डाला, डालने के बाद में इसको फैला दिया है और ये हो गया हमारा डोसे का रूप। और इसमें मैंने थोड़ा सा साइड में डाल दिया है तेल। डालने के बाद में हम क्या करेंगे, इसमें ऊपर से तेल लगा देंगे और इसको हम सिकने देंगे। एक डोसे को सेकने में आपको करीबन 10 से 15 मिनट लग जाएगा। तो ये देखिए हमारा दूसरा डोसा भी सिक चुका है। तो मैं थोड़ा सा हल्का ही उतारूंगी क्योंकि सबको घर में ऐसे ही पसंद है। तो चलिए ये भी डोसा हमारा सिक गया है, तो इसको भी हम थोड़ा सा राउंड राउंड कर देंगे और ये हमारा दूसरा डोसा भी तैयार हो चुका है।
तो चलिए करते हैं प्लेटिंग। लीजिए दोस्तों, आप भी खाइए, सबको घर में खिलाइए। जैसे मैंने डोसे को बनाया है बिना दही के, तो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं और घर में सबको खिला सकते हैं। कोई भी नाश्ता ऐसा नहीं है कि आप ये सोचें कि ये सामान नहीं, वो सामान नहीं, नहीं बन पाएगा, बहुत अच्छे से बनेगा। ये बहुत ही टेस्टी।